नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बिहार समाचार में। तो चलिए बिहार की 10 प्रमुख बड़ी खबरों के बारे में जानते हैं। तो खबरों की ओर रुख करने से पहले आपसे अनुरोध है कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और अगर आपके मन में कोई सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें, और वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक लाइक अवश्य करें। आज 20 साल में सातवीं बार मुख्यमंत्री बनेंगे Nitish Kumar. पहली बार सिर्फ सात दिन कुर्सी पर थे। बिहार में बहार है Nitish Kumar है, ये नारा एक बार फिर सार्थक साबित हुआ। बिहार की जनता ने एक बार फिर NDA सरकार पर भरोसा जताया है। बिहार चुनाव में NDA को पूर्ण बहुमत मिला है। Nitish Kumar फिर से सीएम की कुर्सी संभालने जा रहे हैं। एक मुख्यमंत्री के तौर पर Nitish Kumar की कहानी भी काफ़ी दिलचस्प रही है, तो आइए जानते हैं। आपको यह बात जानकर थोड़ी हैरानी होगी कि बिहार में सातवीं बार मुख्यमंत्री बनने जा रहे Nitish Kumar पहली बार सिर्फ सात दिन के लिए कुर्सी पर बैठे थे। हालांकि बहुमत नहीं होने के कारण महज एक सप्ताह बाद ही उनकी सरकार गिर गई थी। सीएम के तौर पर अपनी दूसरी इनिंग में नीतीश ने पाँच साल का कार्यकाल पहली बार पूरा किया। 24 नवंबर 2005 से 24 नवंबर 2010 तक नीतीश दूसरी बार मुख्यमंत्री रहे। तीसरी बार सीएम के रूप में Nitish Kumar की ताजपोशी 26 नवंबर 2010 को हुई, जब बिहार की जनता ने मुख्यमंत्री के रूप में उनके काम को अपार समर्थन दिया। हालांकि बाद में कार्यकाल को पूरा होने के पहले ही उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। यह वही समय था जब Nitish Kumar नरेंद्र मोदी को NDA का प्रधानमंत्री उम्मीदवार बनाए जाने के विरोध में NDA से बाहर होने का फैसला किया था, जिसका नतीजा ये हुआ कि 2014 के लोकसभा चुनाव में मोदी लहर के बीच उनकी पार्टी को करारी शिकस्त मिली। सत्ताधारी दल के होने के बावजूद भी नीतीश के खाते में सिर्फ दो सीटें ही आई, जिसके कारण पार्टी को करारी हार का जिम्मा लेते हुए उन्होंने इस्तीफा दे दिया और तब JDU के नेता रहे जीतन राम मांझी को पहली बार सीएम की कुर्सी पर बैठने का मौका मिला, क्योंकि नीतीश ने इन्हें ही अपना कार्यभार सौंपा था। चौथी बार 22 फरवरी 2015 को Nitish Kumar ने मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण किया। हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के संस्थापक जीतन राम मांझी को हराकर नीतीश खुद सीएम बन गए और उन्होंने बिहार की कमान संभाली। Nitish Kumar के इस फैसले ने से नाराज होकर बाद में मांझी ने जनता दल यूनाइटेड से रिश्ता तोड़ लिया। सुशील मोदी का उप मुख्यमंत्री बनना तय नहीं, भाजपा राज्यसभा भेजकर केंद्र में मंत्री बना सकती है। Nitish Kumar की पसंद के खिलाफ भाजपा आज बड़ा फैसला लेने जा रही है। सुशील कुमार मोदी का उप मुख्यमंत्री बनना तय नहीं है। भाजपा उन्हें दिवंगत रामविलास पासवान की जगह राज्यसभा भेजकर केंद्र में मंत्री बनाने जा रही है। यह करीब करीब तय हो गया है। आज शाम तक इसकी घोषणा हो सकती है। शनिवार को ही सुशील मोदी दिल्ली से भाजपा नेताओं से मिलकर लौटे हैं और रविवार को राजनाथ सिंह भाजपा की बैठक में भी इस चर्चा के लिए आने वाले थे, लेकिन इस बीच नई खबर सामने आ गई। इस पर अभी भाजपा ने मुहर नहीं लगाई है, लेकिन राजनीतिक और प्रशासनिक गलियारों से यह जानकारी सामने आई है। हालांकि Nitish Kumar इस बात पर अड़े हुए हैं कि सुशील मोदी ही Bihar के उप मुख्यमंत्री बने। अगर Nitish Kumar का यह बात मान ली जाती है तो भाजपा अपना विधानसभा अध्यक्ष किसी और को देगी। सुशील मोदी ने माना कि उन्हें डिप्टी सीएम के पद से हटाया गया, कहा कार्यकर्ता का पद कोई नहीं छीन सकता है। सुशील मोदी के डिप्टी सीएम पद से हटने की खबर सही साबित हो गई। सुशील मोदी ने खुद कहा कि पार्टी ने उन्हें डिप्टी सीएम पद से हटा दिया है। उन्होंने कहा कि पार्टी कार्यकर्ताओं का पद उनसे कोई नहीं छीन सकता। ट्वीट पर सुशील मोदी ने उन्हें सीएम पद से हटाए जाने की बात मान ली है। उन्होंने लिखा है, भाजपा एवं संघ परिवार ने मुझे चालीस वर्षों की राजनीतिक जीवन में इतना दिया कि शायद किसी दूसरे को नहीं मिला होगा। आगे भी जो जिम्मेवारी मिलेगा उनका निर्वहन करूंगा। कार्यकर्ता का पद तो कोई नहीं छीन सकता। डिप्टी सीएम पद से सुशील मोदी का पत्ता साफ, तारकिशोर को ताज। बीजेपी विधायक दल की बैठक में ही हो गया था फैसला। बीजेपी विधानमंडल दल के नेता बनाए गए सुशील मोदी की डिप्टी सीएम पद से पारी समाप्त हो गई है। बीजेपी विधायक दल की बैठक और उसके बाद हुए घटनाक्रम में ये साफ हो गया है। ग्यारह सालों तक नीतीश के साथ डिप्टी सीएम बनकर रहे सुशील मोदी अब उनके नायब नहीं रहेंगे। हालांकि बीजेपी ने नाम का ऐलान नहीं किया है, लेकिन तारकिशोर प्रसाद को नए डिप्टी सीएम का ताज मिल सकता है। बीजेपी विधायक दल की बैठक में ही साफ हो गया था कि सुशील मोदी गद्दी से उतार दिए गए हैं। विधायक दल की बैठक में सुशील मोदी को विधानमंडल दल का नेता नहीं चुना गया, बल्कि पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ने उन्हें विधानमंडल दल का मौजूदा नेता होने के नाते बोलने का निमंत्रण दिया। इसके बाद सुशील मोदी ने बोलना शुरू किया और उन्होंने कहा, मैंने 30 साल पार्टी की सेवा की है, पार्टी ने कई मौके दिए, अब मैं चाहता हूं कि किसी नए व्यक्ति को जिम्मेवारी मिले। मैं चाहता हूं कि विधानसभा में चुनकर आया कोई विधायक पार्टी के विधानमंडल का नेता बने, इसीलिए मैं Tarakeshwar Prasad का नाम विधानमंडल दल के नेता के तौर पर प्रस्तावित करता हूं। चिराग को केंद्रीय कैबिनेट में शामिल करने का फैसला पीएम मोदी लेंगे, अश्विनी चौबे बोले, जो भूल हुई उसे सुधारने की जरूरत। विधानसभा चुनाव में JDU का हार का बड़ा कारण बनने वाले चिराग पासवान को क्या केंद्रीय कैबिनेट में जगह मिलेगी, यह बड़ा सवाल बना हुआ है। Bihar चुनाव खत्म होने के बाद अब सबकी नजरें केंद्रीय कैबिनेट में होने वाले विस्तार पर जा टिकी है। माना जा रहा है कि Bihar में सरकार गठन की प्रक्रिया पूरी होने के बाद दिल्ली में भी कैबिनेट का विस्तार हो सकता है। कुमार के खिलाफ लड़ाई लड़ने वाले और उन्हें जबरदस्ती देने वाले चिराग पासवान को क्या केंद्रीय कैबिनेट में जगह मिलेगी, इसे लेकर बीजेपी के नेताओं की तरफ से आ रहे संकेतों को समझा जा सकता है। मोदी कैबिनेट में शामिल बीजेपी सांसद और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री अश्विनी चौबे की माने तो चिराग पासवान को NDA गठबंधन से अलग होकर चुनाव लड़ना Bihar में घाटे का सौदा रहा। अश्विनी चौबे का कहना है कि अगर Bihar में चिराग पासवान को एलजेपी NDA के साथ चुनाव लड़ती तो यहाँ हमें दो तिहाई बहुमत मिलता, लेकिन हकीकत यह है कि चिराग पासवान के अलग लड़ने से स्थितियां बदल गई है।
कांग्रेस नेता अहमद पटेल की तबीयत बिगड़ी, कोरोना संक्रमित होने के कारण अस्पताल में भर्ती। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता अहमद पटेल की तबीयत बिगड़ गई है। कोरोना वायरस से संक्रमित होने के बाद अहमद पटेल की तबीयत इतनी ज़्यादा खराब हो गई है कि उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया। अहमद पटेल को गुरुग्राम स्थित मेदांता हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया है। आपको बता दें कि अक्टूबर के पहले हफ्ते में अहमद पटेल कोरोना वायरस से संक्रमित हो गए थे और इसके बाद इनका इलाज चल रहा था, लेकिन सेहत में सुधार नहीं होने के बाद आखिरकार उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया। गौरतलब है कि इसके पहले अभिषेक सिंघवी और तरुण गोगोई सहित कांग्रेस के कई नेता कोविड 19 से संक्रमित हो चुके हैं। कोरोना वायरस से उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू के अलावा कई केंद्रीय मंत्री भी संक्रमित हो चुके हैं। अब अहमद पटेल के स्वस्थ होने के बाद कांग्रेस उनके जल्द स्वस्थ होने की कामना कर रहे हैं। अब बात करते हैं कोरोना अपडेट की, तो Bihar में मिले कोरोना के दो सौ सैंतालीस नए मरीज। राज्य में पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा पहुंचा दो लाख छब्बीस हजार नौ सौ सोलह। Bihar में कोरोना संक्रमण की रफ्तार अब धीमी हो गई है, लेकिन इसके बावजूद भी हर रोज हजारों की संख्या में पॉजिटिव मरीज मिल रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग की ओर से ताज़ा अपडेट जारी की गई है। इस अपडेट के मुताबिक Bihar में पाँच सौ अठासी लोग कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। इसके साथ ही राज्य में कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़कर दो लाख छब्बीस हज़ार नौ सौ सोलह हो गई। Bihar में फिलहाल छः हज़ार चार सौ छियासी कोरोना के एक्टिव मरीज हैं। बीते दिन शनिवार को जारी नियमित अपडेट के मुताबिक पिछले 24 घंटे के भीतर पाँच व्यक्ति की मौत हुई। इसके साथ ही राज्य में कोरोना से मरने वालों का आंकड़ा ग्यारह सौ नवासी हो गया है। Bihar के लोगों के लिए खुशी की बात तो ये है कि महज 24 घंटे के भीतर 422 मरीजों का स्वास्थ्य हुए हैं। इसके साथ ठीक होने वाले मरीजों की संख्या दो लाख के करीब हो गई है। राज्य में अब कुल दो लाख उन्नीस हज़ार दो सौ पचास मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। बीजेपी ने नए चेहरों को दी बड़ी जिम्मेदारी, Tarakeshwar Prasad और रेणु देवी विधायक दल के नेता और उपनेता बने। विधानसभा चुनाव में जीत दर्ज करने के बाद भारतीय जनता पार्टी ने बड़ा फैसला करते हुए अब नए चेहरों को बड़ी जिम्मेदारी दी है। बीजेपी के विधायक Tarakeshwar Prasad को विधायक दल का नेता चुना गया है, जबकि रेणु देवी विधायक दल के उपनेता होंगी। katihar से चुनाव जीतकर आने वाले Tarakeshwar Prasad को पार्टी ने बड़ी भूमिका सौंपी गई है, जबकि बीजेपी के राष्ट्रीय पदाधिकारी रह चुकी रेणु देवी को इस बार विधायक दल में उपनेता का पद दिया गया है। बीजेपी की ओर से Tarakeshwar Prasad को विधायक दल का नेता चुना गया है। आपको बता दें कि पार्टी में इनकी काफी अच्छी पकड़ है। katihar सीट से बीजेपी के Tarakeshwar Prasad लगातार चौथी बार चुनाव जीतकर आए हैं। इस बार इन्होंने आरजेडी के डॉक्टर राम प्रकाश महतो को हराया है। 2015 में लालू और नीतीश की मजबूत जोड़ी के बावजूद भी Tarakeshwar Prasad चुनाव जीतने में सफल हुए थे। इन्होंने पिछली बार JDU के उम्मीदवार को पटखनी दी थी। वहीं उपनेता चुनी गई बीजेपी विधायक रेणु देवी इस बार Bihar विधानसभा चुनाव में बेतिया सीट से जीत दर्ज की है। रेणु देवी काफ़ी धनवान भी है। उनके पास तीन पॉइंट सात दशमलव करोड़ की संपत्ति है। इससे पहले 2000, 2005 और 2010 मिलाकर रेणु देवी बेतिया विधानसभा क्षेत्र का चार चार बार प्रतिनिधित्व कर चुकी हैं। Chhath Puja में घाट पर नहाना मना, बिहार सरकार ने जारी की गाइडलाइन। दीपावली के बाद Chhath Puja की तैयारी की जा रही है। कोरोना काल में आस्था के इस महापर्व को लेकर प्रशासन की ओर से तैयारी की जा रही है। बिहार सरकार की ओर से रविवार को Chhath Puja को लेकर गाइडलाइन जारी कर दी गई है। सरकार की ओर से दिए गए दिशा निर्देश के मुताबिक अर्घ के दौरान तालाब में डुबकी नहीं लगाने का निर्देश दिया गया है। इतना ही नहीं, जिला प्रशासन को भी कहा गया है कि छठ घाट पर इस तरीके से बैरिकेडिंग की जाए कि छठ व्रती डुबकी न लगा सके। इस साल 18 नवंबर से Chhath Puja की शुरुआत होने जा रही है। 18 नवंबर को नहाए खाए, 19 नवंबर को खरना, 20 नवंबर को संध्या यानी पहला अर्घ और 21 नवंबर को उषा यानी दूसरा अर्घ के साथ पूजा का समापन होगा। लेकिन कोरोना काल में छठ व्रतियों के लिए गाइडलाइन जारी की गई है। गाइडलाइन के मुताबिक अगर तालाब किनारे पूजा करने जाते हैं तो अर्घ के दौरान उसमें डुबकी नहीं लगाने का आग्रह किया गया है। अब बात करते हैं सबसे अंतिम खबर की, तो आज से खुल जाएगा Patna का रीजेंट फन सिनेमा, दर्शकों को दी जाएंगी ये स्पेशल सुविधाएं। देश भर में कोरोना संकट के दौरान सरकार ने सभी भीड़ भाड़ वाले इलाके को बंद रखने का दिशा निर्देश दिए थे, जिसमें सिनेमा घर भी शामिल थे। समय बीतने के साथ ही लॉकडाउन के बाद अब अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हुई, जिनमें लोगों की कुछ रियायतें दी गई। अब सरकार ने सिनेमा घरों को भी खोलने का दिशा निर्देश दे दिए हैं। इसी आधार पर Patna के लोगों के लिए अच्छी खबर है। आज से Patna का रीजेंट फन सिनेमा शुरू हो रहा है, वो भी केंद्र सरकार की तरफ से जारी गाइडलाइंस के साथ। Patna के लोग अपने घरों से निकलकर मूवी देखने सिनेमा हॉल पहुंचे तो उन्हें कोरोना या किसी प्रकार के वायरस का डर न सताए, इस बात का खास ख्याल रखा गया है। हॉल के अंदर खास तौर पर अल्ट्रावायलेट रेज सिस्टम लगाया गया है। यह सिस्टम कोरोना या किसी भी प्रकार का वायरस की रोकथाम में काफ़ी कारगर है। इससे एयर का रिसर्कुलेशन नहीं होगा, अंदर में फ्रेश हवा मिले इसके लिए मर्व थर्टीन फिल्टर सिस्टम भी लगाया गया है। इसके जरिए किसी भी प्रकार के वायरस को मारा जाता है। दोनों सिस्टम को बिहार ही नहीं बल्कि पूरे देश में इस्तेमाल करने का रीजेंट पहला सिनेमा हॉल है। तो इसी तरह बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बने रहें हमारे साथ। धन्यवाद।